Hello everyone, welcome to MG's Gallery channel. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। ये देखिए कितनी सुंदर लगती है और ये किसी भी स्वेटर, जेंट्स या लेडीज़ स्वेटर, बच्चों के स्वेटर में डाली जा सकती है। ये देखिए, मैंने ये टेन, दस फंदों की ये डिज़ाइन है और बीच में मैंने तीन तीन फंदे उल्टे निकाले हैं। देखिए, अब मैं डिज़ाइन वहाँ से शुरू कर रही हूँ जहाँ से ये पलटा जाता है। ये दस सिलाइयाँ सीधी निकालने के बाद इस दस फंदों को पाँच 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 फंदों को इधर उधर पलट दिया जाता है। पाँच फंदे पीछे की साइड चले जाएंगे। ये देखिए इस तरह से, और ये पीछे से पांच फंदे ये पीछे से पांच फंदे इनको आगे मैं सेट कर लेती हूँ। इस तरह से। अब इनको सीधा बुनूंगी इस तरह से। ये दस फंदे सीधे बुने जाएंगे। इस तरह से ये दस फंदे सीधे बुन गए। देखिए, ये दस फंदे जो मैंने पलटे थे, अब तीन फंदे जो बीच में उल्टे रखे हैं उनको मैं उल्टा बुनूंगी इस तरह से। अब फिर ये दस फंदे हैं, पांच फंदे पीछे की साइड और पांच पीछे से आगे की साइड पलट दिए जाएंगे। इस तरह से। देखिए, अब इनको भी सीधा बुन लिया जाएगा।
इस तरह से सीधा बुन लिया जाएगा। ये जो डिज़ाइन बनती है, ये सीधे फंदे चलते रहते हैं। दस फंदों की डिज़ाइन है और दस सलाइयों के बाद इनको पलट दिया जाता है। इस तरह से। अब जो तीन फंदे बीच में हैं उल्टे, वो बुन रही हूँ। और फिर ये डिज़ाइन पड़ेगी। देखिए। इस तरह से। इस तरह से अभी इन पलटे हुए फंदों को सीधा बुन लिया जाएगा। अब देखिए, ये उल्टे फंदे निकाल लिए जाएँगे लास्ट में। इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से पैटर्न बनेगा ये। ये देखिए, उल्टी सिलाई जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा और जो उल्टे फंदे हैं उनको उल्टा बुन लिया जाएगा। इसी तरह से इसी तरह से ये पूरी सिलाई निकाल ली जाएगी। ये तीन फंदे सीधे और ये दस फंदे उल्टे।
इस तरह से। फिर ये उल्टे फंदे दस डिजाइन वाले फंदे हैं ये। देखिए ये इस तरह से पैटर्न ये उभर के आया है। इस तरह से देखिए ये डिज़ाइन इतनी बन चुकी है। अब इसके आगे और दस सिलाइयाँ निकाली जाएंगी और दस सिलाइयाँ निकालने के बाद फिर इसको पलट दिया जाएगा। इसी तरह से ये डिज़ाइन का पैटर्न चलता रहता है। देखिए इस तरह से उभर के ये आ रहा है। ये इस तरह से इसमें दस सिलाइयाँ निकालने के बाद फिर दस फंदों को पाँच पाँच फंदों को पलट दिया जाएगा।